Hey guys, welcome back to teams4win YouTube channel. इस वीडियो में हम रिव्यू कर रहे हैं साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश का मैच, जो कि t20 वर्ल्ड कप का मैच नंबर 30 होगा। शेख जायद इंटरनेशनल स्टेडियम या जो भी क्रिकेट स्टेडियम है उस पर खेला जाने वाला है। तो बेसिकली इसी की जो डिटेल में एनालिसिस करेंगे, उसके बाद ड्रीम इलेवन कॉम्बिनेशन वगैरह डिस्कस करेंगे। वीडियो में डेटा थोड़ा कम है, पहले ही डिस्क्लेमर दे देता हूँ, आप अगर थोड़ा बहुत लॉजिकल हो के भी अगर वीडियो पूरा देखेंगे, वैसे तो वीडियो ना देखे बगैर भी अगर लॉजिकल वे में अगर टीम बनाते हो तो बिल्कुल जो है अच्छी टीम बन सकती है। बहुत ज़्यादा क्रेडिट का इश्यू नहीं आएगा, लेकिन फिर भी हम जो है ओवरऑल बात करेंगे कि किन प्लेयर्स के ऊपर आपका थोड़ा बहुत तो फोकस जाना चाहिए और लॉजिकल वे में आपको किसको सिलेक्शन करना है, ये सब चीज़ें वीडियो में ज़रूर देखेंगे। तो ज़रूर जो वीडियो को पूरा देखें एंड तक, और एट the end अगर वीडियो अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है तो ज़रूर जो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पे कोई न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना, और साथ ही साथ telegram पे फॉलो कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन पहला कमेंट लिंक पिन है, वहाँ से आप ज़रूर जो है पहुँच जाना। फाइनल अपडेट और फाइनल टीम भी वहीं पे मिलने वाली है। विद that being said, हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। प्री मैच नोट्स आपके सामने हैं, आप देख सकते हैं। वेदर इन्फो सनी कंडीशंस रहने वाले हैं, बहुत ज़्यादा कुछ जो है यहाँ पे चेंजेस नहीं है वेदर में। पिच की अगर मैं बात करता हूँ तो मे बी यहाँ पे पेसर्स के लिए बहुत ज़्यादा अमाउंट में हेल्प अभी तक देखने को मिला है। स्पिनर्स ने अच्छा काम किया है ओवरऑल, लेकिन बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है स्पिनर्स के लिए, बस थोड़ा बहुत बाउंड्री डायमेंशंस वगैरह काम कर सकते हैं, उसके अलावा कोई ज़्यादा जो है यहाँ पे उनके लिए अमाउंट में हेल्प नहीं देखने को मिल रहा है। तो आपको पेसर्स के ऊपर फोकस करना, खास करके वेरिएशंस वगैरह स्लॉग ओवर्स में डाल सकते हैं, वो बॉलर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन सकता है। वेन्यू स्टैट्स, 54 मैचेस अभी तक इस वेन्यू पे खेले जा चुके हैं। इंटरनेशनल लेवल पे 24 टाइम्स बैटिंग फर्स्ट और 30 टाइम्स बैटिंग सेकंड करने वाली टीम्स ने विन किया, यानी बैटिंग सेकंड करना इस वेन्यू पे अभी तक जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहा है, चेस करना अच्छा रहेगा। अब स्कोर अगर पैटर्न की मैं ब्रेक डाउन करता हूँ तो 140 यहाँ पे जो एवरेज टोटल है, सो ये चीज़ ध्यान रखना, आगे मैं बताता हूँ। स्कोर पैटर्न अगर ब्रेक डाउन करें तो अफगानिस्तान 160 बनाया, नमीबिया को जो है यहाँ पे 98 पे रोका उन्होंने, और उससे पहले स्कॉटलैंड वर्सेस नमीबिया का मैच चेजिंग साइड ने विन किया। उससे पहले डे मैच था, ये भी जो है साउथ अफ्रीका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का एक मैच है, यहाँ पे भी चेज हो गया। 171 वर्सेस आयरलैंड, इसको डिफेंड किया गया, और यहाँ पे जो है 164 इसको जो है चेज किया गया। नमीबिया वर्सेस श्रीलंका इसको जो है रोका गया, यहाँ पे जो सॉरी चेज किया इस मैच में, और जो यहाँ पे नीदरलैंड वर्सेस आयरलैंड इसमें भी चेज हो गया। पर्टिकुलरली हम कुछ डे मैचेस के ऊपर नज़र दौड़ाएंगे because ये डे में खेला जाएगा मैच। डे मैच चेज हुआ, स्कोर बना 106 107 का, और ये अगेन डे मैच 164 का स्कोर बना, यहाँ पे भी चेज हुआ 166 बना के, और डे मैच 118 का स्कोर चेज हुआ 121 पे।
और यहाँ पे 160 बना के जो है डिफेंड किया अगेंस्ट जो है नमीबिया। सो ये एक चीज़ है कि एक ही मैच है जो बहुत ही आप कह सकते हैं वन साइडेड रहा, उसके अलावा सारे ही मैचेस में अच्छा खासा कंपटीशन देखने को मिला, ओवरऑल चेज भी हुआ है, तो ये चीज़ हमें देखने को मिली है। और विकेट्स में अगर देखोगे तो ये इकलौता मैच है जहाँ पे आपको दोनों इनिंग में अच्छे खासे अमाउंट में स्पिनर के विकेट देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे देखो कुल मिला के तीन ही विकेट स्पिनर के थे एज़ कंपेयर टू ग्यारह विकेट जो पेसर्स के थे। और अगर यहाँ पे देखोगे तो सेकंड इनिंग में दो विकेट स्पिनर को, उसके अलावा देखा जाए तो पेसर्स को दोनों इनिंग में विकेट। और उससे पहले जो मैच था वहाँ पे देखो दस विकेट जो है पेसर्स को मिल रहे हैं और सिर्फ एक इनिंग में जो सेकंड इनिंग में विकेट है वो स्पिनर को मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से सेकंड इनिंग के स्पिनर्स थोड़ा बहुत अच्छा कर रहे हैं। पहला इनिंग में तो स्पिनर्स के लिए बहुत बड़ा अमाउंट में कुछ हेल्प नहीं है। डे मैचेस की पर्टिकुलरली मैं बात कर रहा हूँ, पेसर्स बहुत ज़्यादा आगे रहे हैं डे मैचेस में। लास्ट के सात मैचेस में अगर मैं पर्टिकुलरली बात करता हूँ तो छियासी विकेट्स बॉलर्स ने निकाले हैं, जिसमें से पेसर्स बहुत आगे रहे हैं, साठ का कॉन्ट्रीब्यूशन उनका ही रहा है। और अगर पहला सेकंड इनिंग के ऊपर पूरा फोकस करो तो आपको पता चलेगा यहाँ पे पेसर्स आपको दोनों इनिंग में फोकस करने हैं और सेकंड इनिंग में थोड़ा बहुत आप स्पिन को फेवर कर सकते हो, नो इश्यू, वहाँ पे कोई ज़्यादा जो है आपके लिए वो नहीं। अगर क्वालिटी स्पिनर सेकंड इनिंग में खेल रहा है तो हाँ आप ज़रूर जो है उसको इंक्लूड कर सकते हो। साउथ अफ्रीका ने इस वेन्यू पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस तीन खेले हैं, जिसमें से दो जीते, एक मैच हारा है। और इस वेन्यू पे रिसेंट इनका जो मैच हुआ था ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, और उस मैच में बउमा और जो है डिकॉक ने ओपन किया था, कुछ खास ओपनिंग चला नहीं। उसके बाद जो है वैन डर डुसन भी जो है जल्दी आउट हो गए। देन उसके बाद मार्करम थोड़ा बहुत संभाला इनिंग को, लेकिन उसके उनके साथ जो है कोई भी यहाँ पे जो है पार्टनरशिप करने वाला था नहीं, तो विकेट जो है ज़्यादा कुछ जो है अच्छा था नहीं उस दिन और रन भी ज़्यादा नहीं बन पाए। जब सेकंड इनिंग में रोकने की बारी आई तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं चला। रबाडा, नोटिया और महाराज और जो है तबरेज़ शम्सी को एक एक विकेट जो है यहाँ पे मिले थे। नोटिया को बेशक दो विकेट यहाँ पे आपको देखने को मिले। प्रिटोरियस पूरे चार ओवर अपने लगभग जो है पे किए, लेकिन जो है यहाँ पे नो कंट्रीब्यूशन फ्रॉम हिम, एक भी विकेट उनको नहीं मिला। तो 2010 और के दो मैचेस हैं जिसमें करंट स्क्वाड से जो है बिल्कुल कोई भी प्लेयर अवेलेबल नहीं है। डेविड मिलर एक मैच में थे जिन्होंने तेरह not out बनाया है, तो उसके अलावा वो दोनों ही मैच विन किया था साउथ अफ्रीका, लेकिन करंट स्क्वाड से प्लेयर्स नहीं है उस मैच में कंट्रीब्यूशन देते हुए। बांग्लादेश इस वेन्यू पे एक ही टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेला है और उसको हारा है, और वो मैच था यहाँ पे इंग्लैंड के अगेंस्ट। इस मैच में जो है मिडिल ऑर्डर ने कंट्रीब्यूशन दिया था, जहाँ पे मुशफ़िकुर रहीम और जो है आपको देखने को मिलेगा मोहम्मदुल्लाह का एक कंट्रीब्यूशन। उसके अलावा कोई ज़्यादा बड़ा कंट्रीब्यूशन था नहीं, 124 बनाया था यहाँ पे बांग्लादेश ने। और अगर देखोगे तो सेकंड इनिंग में जब स्पिनर जो यहाँ पे सॉरी यहाँ पे जो है बॉलिंग करने की बारी आई तो स्पिनर्स ने कुछ खास नहीं किया। एक तो नासुम अहमद ने अच्छा स्टार्ट किया था, उसके बाद शोरीफुल इस्लाम को एक विकेट लास्ट ओवर में जाके मिला था। उसके अलावा कुछ ज़्यादा बचा नहीं था वैसे बॉलर्स के लिए जो रोकने के लिए। तो जब इतने छोटा टोटल बनते हैं तो बॉलर्स को अर्ली ऑन विकेट अगर मिलते हैं तभी जाके मैच इंटरेस्टिंग बनता है, वरना जो यहाँ पे फंसाना बहुत ही मुश्किल होता है सेकेंड इनिंग की टीम को। लेकिन एक ओडीआई के कुछ मैचेस मैंने यहाँ पे डाले हैं जो इस वेन्यू पे उन्होंने खेले हैं। 2018 में मैचेस हुए हैं, उससे पुराने भी हुए हैं, लेकिन 2018 के कुछ मैचेस मैंने डाले हैं जो एशिया कप के हैं। तो वहाँ पे देखते हैं क्या हुआ था। तो परफॉर्मेंस के ऊपर आप ज़रा ध्यान देना।
मुशफिकुर रहीम, मोहम्मदुल्लाह और जो है यहाँ पे मुस्तफ़िजुर रहमान। अब मैं यहाँ पे कहूँगा कि एक तो मोहम्मदुल्लाह बॉलिंग से भी विकेट ले रहे हैं, सौम्य सरकार ये भी जो है बॉलिंग कराते हैं कभी कभी। तो अभी जो है शकीब अल हसन नहीं है, अभी अपडेट दे देता हूँ, शकीब अल हसन अवेलेबल नहीं है। और नूरुल हसन जो इनके विकेट कीपर हैं उनको जो है एक तारीख का टाइम दिया गया था कि एक नवंबर तक जो है उनका अपडेट इंजरी के ऊपर आ जाएगा, सो प्रॉब्ली आ जाना चाहिए। तो टॉस पे अगर नूरुल हसन खेलते हुए देखने को मिलते हैं तो मान लो कि वो फिट हैं, अगर वो नहीं है तो वो भी बाहर हो जाएंगे, अगर वो खेले नहीं तो ज़रूर हाँ वो तो मान के चलो कि आप वो बाहर होंगे पूरे टूर्नामेंट से। और टीम ने बता भी दिया है कि उनका रिप्लेसमेंट नहीं लेंगे, मतलब जो शकीब अल हसन है उनका रिप्लेसमेंट वो लोग नहीं लेंगे। सो ये एक बहुत बड़ा जो है यहाँ पे सैफुद्दीन प्रीवियसली वो भी इंजर्ड हुए थे, उनकी जगह जो है यहाँ पे रुबेल हुसैन को स्क्वाड में रखा गया है और वो अभी यूएई में हैं, इतना तो ज़रूर जो है अपडेट में दे सकता हूँ। और सेकंड जो रिसेंट मैच ओडीआई का है इसमें जो है यहाँ पे लिटन दास और मुशफिकुर रहीम के कुछ रन्स देखने को मिलेंगे। मोहम्मदुल्लाह विद द बैट काफ़ी बढ़िया और विद द बॉल भी जो है एक विकेट निकाला, और मुस्तफ़िजुर रहमान एज यूजुअल दो विकेट इनके हैं। और जो है थर्ड मैच में देखो तो यहाँ पे भी मोहम्मदुल्लाह का अच्छा कंट्रीब्यूशन है और विकेट जो है नहीं मिला इस मैच में, शकीब अल हसन के विकेट्स हैं, लेकिन वो करंट अभी अवेलेबल नहीं है। प्लेयर्स इस वेन्यू पे इंडिविजुअली बहुत ज़्यादा डेटा नहीं है, मैंने सारा चेक किया तो यहाँ पे क्विंटन डिकॉक और डेविड मिलर इनके ही कुछ रन्स देखने को मिल रहे हैं जो मैंने आपके सामने डाल दिए हैं। काफ़ी डिसेंट है दोनों का परफॉर्मेंस, तीस प्लस का एवरेज दोनों का ही इस वेन्यू पे है। बॉलिंग से देखा जाए तो कगिसो रबाडा, नोटिया और लुंगी इंगीडी इनके ही विकेट्स हैं। मेरे को ज़्यादा यहाँ पे रबाडा बेटर लग रहे हैं जो हर मैच में लगभग लगभग दो विकेट निकाल के दे रहे हैं बारह के स्ट्राइक रेट के साथ। सो ये है। और अगर प्रीव्यू की मैं बात करता हूँ तो साउथ अफ्रीका की तरफ से लास्ट मैच में क्विंटन डिकॉक स्ट्रेटली जो है यहाँ पे अपने जो जो भी कंट्रोवर्सी वगैरह चल रही थी उसको हटाते हुए जो है उन्होंने माना कि हाँ नहीं ले लेंगे, तो उसके बाद जो है वो आए थे प्लेइंग इलेवन में खेले। तो यहाँ पे जो है ओपन किया था उन्होंने हेनरिक्स के साथ, देन उसके बाद जो है यहाँ पे आपको क्लासन जो है मिस आउट होते हुए देखने को मिलेंगे। तो साउथ अफ्रीका की तरफ से की प्लेयर्स की मैं बात करता हूँ, एडन मार्करम और जो है टेम्बा बवुमा और एनरिक नोटिया जो डेथ में बहुत अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं रबाडा के साथ साथ। तो ये जो यहाँ पे आ, मेरे को लग रहा है कि अभी ओवर द टाइम जो है यहाँ पे रबाडा थोड़ा बहुत फीका लग रहे हैं, नोटिया की जो नकल बॉल वगैरह है वो बहुत अच्छा जो है देखने को मिले। पॉसिबल ग्यारह में रीजा हेनरिक्स ओपन करेंगे क्विंटन डिकॉक के साथ, उसके बाद रासी वैन डर डूसन काफ़ी अच्छे फॉर्म में थे, डू माइंड इट कि ये प्लेयर बहुत बढ़िया है, अच्छे रन्स बना सकता है, केपेबल है शॉट्स लगाने के लिए और केपेबल है अलॉन्ग द ग्राउंड खेलने के लिए। जब अगर जिस दिन टाइम होगा इनके पास खेलने का अच्छा खासा तो वो अच्छे खासे बॉल लेके बड़ी इनिंग्स खेल सकते हैं, वरना जिस दिन इनको नीड लगेगा कि हाँ शॉट्स लगाने उस दिन ये शॉट्स भी अच्छे खासे लगा सकते हैं। और जो इनके प्रैक्टिस मैचेस हुए थे उसमें बहुत बढ़िया फॉर्म में लगे थे, हंड्रेड लगाया था रसी वैन डर डूसन ने। सो आ, कभी ना कभी तो ये जो है बड़े रन्स बनाते हुए आपको देखने को मिलेंगे, शायद आज बनाए तो आप ज़रूर जो है इनको भूलना नहीं। Captain vice captain grand league के लिए बहुत अच्छे रहेंगे ये। और एडन मार्करम दो से तीन ओवर हर मैच में करा रहे हैं, और एक मैच, तीन मैच में जो खेले उसमें एक मैच में बॉलिंग नहीं कराई, वरना दोनों ही मैच में बॉलिंग कराई है, तो दो दो ओवर तो एटलीस्ट इनके निकलवाते हैं, तो कहीं ना कहीं इनके विकेट्स मिलने के भी चांसेस हैं। और बैटिंग से भी काफ़ी डिसेंट रहे थे और पंजाब के लिए जो आईपीएल खेला उसमें भी काफ़ी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। टेम्बा बावुमा डिमोशन हुआ, इन्होंने खुद को अपने को डिमोट किया नीचे, अच्छा डिसीजन था बिकॉज टीम के लिए, टीम के फेवर में जाना था, तो अच्छा किया इन्होंने। डेविड मिलर बहुत नीचे बैटिंग कर रहे हैं, वरना मेरे लिए मैं तो टीम में रखने वाला हूँ, क्योंकि देखो तीन मैचेस खेलें, दो बार बैटिंग आ चुकी है इनकी, एक बार नहीं आ पाई थी बैटिंग, तो लगभग लगभग जो यहाँ पे बैटिंग आ रही है और रिकॉर्ड्स को देखते हुए मेरे को लग रहा है कि डेविड मिलर काफ़ी डिसेंट पिक आज के मैच में बनने वाला है। ओके, नीचे मैं आपको हेड टू हेड में दिखाता हूँ, तभी आपको पता चलेगा। ड्वेन प्रिटोरियस बहुत अच्छे डेथ बॉलर निकाल के आ रहे हैं और इनको जो है ये एक रोल जो है सूट हो रहा है मेरे हिसाब से लग रहा है, ये डेथ में बॉलिंग अच्छी करा रहे हैं, तो मेरे को लग रहा है एक बहुत अच्छे जो है शेप में अपने हैं, तो ज़रूर जो है ड्वेन प्रिटोरियस भी आपके लिए बहुत अच्छा ऑलराउंडर बनेंगे। बैटिंग तो लगभग आनी ही है इनकी भी। केशव महाराज और जो है यहाँ पे कगिसो रबाडा, नॉटिया और तबरेज़ शम्सी बहुत अच्छी बॉलिंग कोर है। ओवरऑल लुक जो है स्क्वाड का बहुत अच्छा है, डिसेंट। थोड़ा बहुत बैटिंग अगर सपोर्ट कर दे तो बॉलर इनके तहस नहस करा सकते हैं किसी भी टीम को। बहुत अच्छी बॉलिंग लाइनअप है इनके पास। ओवरऑल इनके पास जो है जो पार्ट टाइम स्पिनर्स वगैरह भी अवेलेबल हैं और जो यहाँ पे पूरे प्रॉपर पाँच बॉलर के साथ जो है टीम जा रही है, तो अच्छा जो है मेरे को देखने देख के लगा। बांग्लादेश की तरफ से अभी मैं जो बोला ऑलरेडी बहुत जो है बहुत कुछ चीज़ें चल रही हैं इनके साथ, मेरे हिसाब से तो ख़त्म है इनका, अभी तो वर्ल्ड कप है तो बहुत ज़्यादा कुछ बचा नहीं है इनके लिए। की प्लेयर्स में अगर मैं बात करता हूँ तो मोहम्मद नईम जो विकेट कीपर बैट्समैन अभी आप इनको कह सकते हैं, कीपिंग भी करेंगे। उसके बाद मोहम्मदुल्लाह और देन उसके बाद शरीफुल इस्लाम बहुत अच्छे बॉलर हैं, डेथ में बॉलिंग कराते हैं, मेरे को पर्सनली बहुत अच्छे लगते हैं। डेथ में बॉलिंग कराते हुए कटर्स वगैरह बहुत अच्छे एक्सपेरिमेंटल बॉलिंग कराते हैं, तो ज़रूर आप ट्राई कर सकते हो। आठ क्रेडिट में बहुत ही ज़्यादा वैल्यू ऐड करते हैं आपकी टीम के। तो पॉसिबल ग्यारह में मोहम्मद नईम ओपन करेंगे लिटन दास के साथ। देन उसके बाद है यहाँ पे सोम सरकार जो बॉलिंग भी करा सकते हैं। अब देखो जब यहाँ पे जो है शकीब अल हसन नहीं है तो उनकी जगह शमीम पटवारी करके इनके पास एक प्लेयर है, शमीम हुसैन पटवारी। आप अगर इनका रिसेंट फॉर्म रिकॉर्ड्स वगैरह देखना चाहते हैं जाके गूगल पे बस ये नाम टाइप कर देना, आपको मिल जाएगा। ओके, नो इशू, वो कोई बड़ा इशू मतलब वो नहीं है कि ये देखो वो देखो, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत अच्छा कुछ प्लेयर नहीं है, एवरेज है, तो ये खेल सकते हैं। या मे बी अगर रुबेल हुसैन अगर फिट हैं वो और मतलब क्वारंटीन वगैरह से आ चुके हैं तो वो ज़रूर जो है खेल सकते हैं। अब मेरे को नहीं पता शकीब अल हसन की जगह ये लोग क्या खिलाएंगे, क्योंकि जो रिजर्व है उसमें भी कोई एक ही प्लेयर रखा है इन्होंने, आई गेस इस्लाम कुछ नाम है उनका, तो वो भी कुछ जो है यहाँ पे बहुत धांसू ऑलराउंडर नहीं है, लेग स्पिनर बॉलर हैं, तो मे बी वो अंदर आ सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं। तो शकीब अल हसन की जगह तो इन्होंने रिप्लेसमेंट अनाउंस नहीं किया और बोला भी है कि नहीं लेंगे, तो अब ज़्यादा कुछ बचा नहीं है डिबेट करने के लिए यहाँ पे। तो ऑन पेपर तो एक टीम जो है वैसे ही बहुत मेरे को लग रहा था कि थोड़ा बहुत तो कहीं ना कहीं लग रहा है फॉर्म के चलते प्लेयर्स थोड़ा बहुत जूझ रहे हैं, और अभी जो है सोने पे सुहागा आप मान लो, या आप कह सकते हो नहीं वो तो होगा गरीबी में आटा गीला, तो ये हो गया। तो यहाँ पे शकीब जो है अभी बाहर जा चुके हैं, तो ज़्यादा कुछ इनके लिए बचा नहीं है वर्ल्ड कप के लिए। तो तो मिडिल ऑर्डर बिल्कुल है। अब देखो बॉलिंग कंटेंडर्स जो चारों ओर शकीब बॉलिंग कराते थे उसके कंटेंडर्स कौन निकलेंगे, या तो अफीफ हुसैन कराएंगे, या तो सौम्य सरकार कराएंगे, या महमूदुल्लाह कराएंगे। तीनों मिलके करा सकते हैं, या किसी को एक पूरा जो है एक कोटा मिल जाए, या हो सकता है थोड़ा थोड़ा करके सब लोग कराए। तो ये पॉसिबिलिटीज़ निकल के आ रही हैं। बॉलिंग से देखा जाए तो मेरे हिसाब से मुस्तफ़िज़ुर रहमान और नासुम मोहम्मद, शरीफुल इस्लाम, ये तीन बॉलर हैं जो मैं इस मैच के लिए ऑब्वियस चॉइसेस में रखूँगा। आगे लेफ्ट हैंडर्स वैसे देखा जाए तो बहुत अमाउंट में नहीं है। हाँ, अगर आ, मिलर वगैरह की बैटिंग आ जाती है तो मे बी लेफ्ट हैंडर्स का आपका काउंट बढ़ जाएगा, तो मेहदी हसन भी उस सिनेरियो में ठीक ठाक बनेंगे। Afif Hossain also off break bowler हैं तो उनको भी यूज़ किया जा सकता है, और मोहम्मदुल्लाह भी। तो ऑप्शंस तो बहुत कुछ हैं, तो मेहदी हसन की जगह बाकी जो वेराइटीज़ हैं वो शोरीफुल इस्लाम, मुस्तफ़िज़ुर रहमान और नासुम मोहम्मद, ये तीन बॉलर मेरे को ज़्यादा स्पेशल लग रहे हैं। हेड टू हेड हिस्ट्री में छः मैचेस खेले गए हैं, छः के छः साउथ अफ्रीका ने जीते हैं, तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा जो है आ, कुछ बड़ा चढ़ा के बोलने वाला डेटा बचा नहीं है। आपको पता है obviously dominating team South Africa रहेगी मोस्ट प्रॉब्ली। अब जो आ, इनका रिसेंट मैच हुआ था वो सेनवीस पार्क में हुआ था और ये साउथ अफ्रीका ने जो है 224 पहला इनिंग में बनाया था, 141 पे बांग्लादेश को ऑल आउट किया था। इस मैच में अगर परफॉर्मेंस देखो, डेविड मिलर 100 not out. इस मैच में कितने नंबर पे खेल रहे थे, पाँच नंबर, पाँचवें नंबर पे I guess खेल रहे थे और जो यहाँ पे हंड्रेड not out बनाया है। अभी थोड़ा नीचे खेल रहे हैं, तो यही एक मेरे लिए थोड़ा बहुत वरिंग साइन है, वरना मैं इनको डेफिनेटली अपनी टीम में रखने ही वाला हूँ, वैसे भी रखने वाला हूँ। बांग्लादेश की तरफ से अगर देखा जाए सौम्य सरकार और जो यहाँ पे मोहम्मदुल्लाह, इनके जो है बैटिंग करते हुए और बैटिंग से कुछ रन है वैसे देखा जाए तो। बाकी शकीब तो नहीं है बॉलिंग से, तो बाकी उसके अलावा किसी भी बॉलर का विकेट आपको देखने को नहीं मिलेगा। और ब्लूमफोंटेन में मैच है, साउथ अफ्रीका जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा 195 बनाते हुए, बैटिंग फर्स्ट किया है तो अच्छे रन बनाए हैं। बांग्लादेश 175, डिकॉक के रन आपको इस मैच में देखने को मिलेंगे। सौम्य सरकार बैटिंग से और कोई और जो है यहाँ पे सपोर्ट इनको मिला नहीं। बॉलिंग से देखा जाए रूबेल हुसैन का करंट स्क्वाड से एक विकेट आपको पहला इनिंग में। Then Sher Bangla national stadium Dhaka Mirpur 2015 पुराना मैच, साउथ अफ्रीका 169 अच्छे रन बनाए, बांग्लादेश को फिर से रोका, डिफेंड किया तीन बार, तीनों ही बार जीता है। डिकॉक अगेन बैटिंग से और मिलर के कुछ रन, और जब चेस किया सौम्य सरकार का अगेन परफॉर्मेंस और मुस्तफ़िज़ुर रहमान का विकेट पहला इनिंग में। और Sher Bangla stadium same venue same series में मैच है 2015 का, साउथ अफ्रीका 148 बनाया, छियानवे पे ऑल आउट किया। देख रहे हो बहुत बड़ा टोटल बनाया, उससे थोड़ा कम बनाया, उससे थोड़ा कम बनाया, देन उससे थोड़ा कम बनाया, फिर भी जो है बांग्लादेश चेज़ नहीं कर पा रहा है, तो चेज़ करने में थोड़ी दिक्कत इनको ज़रूर देखने को मिली है। लिटन दास के इस मैच में परफॉर्मेंस है करंट स्क्वाड से, मुस्तफ़िजुर रहमान सॉरी यहाँ पे मुशफिकुर रहीम के जो है आपको कुछ रन देखने को मिलेंगे। साउथ अफ्रीका की तरफ से करंट स्क्वाड से तो डिकॉक और मिलर खेल रहे थे, लेकिन उन्होंने कुछ बड़ा नहीं किया। रबाडा सेकंड इनिंग में दो विकेट और पहला इनिंग में जो है यहाँ पे आपको देखो बांग्लादेश की तरफ से शकीब का विकेट था, लेकिन वो करंट स्क्वाड में वो भी अवेलेबल नहीं है। द वॉन्डर स्टेडियम जोहानसबर्ग जो साउथ अफ्रीका का वेन्यू है, 2008 में मैच है, साउथ अफ्रीका एक बनाया और अगेन डिफेंड किया और मैच को विन किया। 109 पे रिस्ट्रिक्ट किया यहाँ पे जो है बांग्लादेश को। करंट स्क्वाड से कोई भी परफॉर्मेंस सिग्निफिकेंट इस मैच में अवेलेबल नहीं है, बहुत पुराना मैच है। सो ये मेरे को अभी तक जो है डेटा जितना था मैंने आपके सामने रखा है। हेड टू हेड लीडर्स में देखा जाए तो डेविड मिलर, सोम सरकार और जो है पे साथ साथ में क्विंटन डिकॉक के कुछ अच्छे रन्स हैं। बाकी शकीब और जो है मुशफिकुर रहीम का भी नाम है, लेकिन ये करंट स्क्वाड में अवेलेबल नहीं है। शकीब बॉलिंग से अच्छे थे लेकिन वो भी अब करंट स्क्वाड में बचे नहीं है। मैचअप्स बिल्कुल फोकस मत करो। कोई भी अगर यूट्यूबर आपको बताता है कि हाँ ये मैचअप्स हैं, ये हैं, इनके मैचअप्स बहुत पुराने हैं, तो आप उनको देख के मैचअप्स वगैरह के ऊपर फोकस करोगे तो उल्टा आपका लॉस होएगा। t20 वर्ल्ड कप में ना आपको मैचअप्स ऐसे नहीं देखने हैं कि किस बॉलर ने किस बैट्समैन को आउट किया, आपको ऐसा देखना है कि किस बैट्समैन का किस टाइप के बॉलर के अगेंस्ट स्ट्रगल है, ये चीज़ आपको फोकस करनी होती है। लाइक किसी लेफ्ट हैंडर बैट्समैन को right right arm off break bowler से ज़्यादा स्ट्रगल है तो आगे ढूंढो कि right arm off break bowler कौन है, वो आउट कर सकता है। पर्टिकुलरली किसी बॉलर के अगेंस्ट स्ट्रगल है वो थोड़ा बहुत ही निकल के आता है कि हाँ वही आउट करेगा, लेकिन मोस्टली जो एक्शन होता है उस पर डिपेंड करता है मैचअप, ओके। और बाउंड्री साइज़ वगैरह, डायमेंशन, ये सब चीज़ें आती हैं टीम बनाते समय, तो आपको ध्यान रखना पड़ता है। मैचअप्स पर्टिकुलरली ज़्यादा नहीं थे, एक आधा था विकेट, लेकिन मैंने सोचा कि वो नहीं डालना ही अच्छा रहेगा, आपको कन्फ्यूजन क्रिएट होगा उससे। ड्रीम टीम की मैं बात करता हूँ, यानी ड्राफ्ट टीम, सॉरी <laughs> ड्रीम टीम की नहीं, ड्राफ्ट टीम की मैं बात करता हूँ। तो क्विंटन डिकॉक, इनको मैं कैप्टन रखूंगा ऑब्वियसली, नो डाउट। इस वेन्यू पे देखो वनडे मैचेस इन्होंने 2018 या 17 में आई गेस खेले हैं दो या तीन, उसमें इन्होंने हर मैच में 40 प्लस का जो है यहाँ पे रन्स बनाए हुए हैं। एक मैच में आई गेस 100 भी था इनका, तो इसी वजह से मैं इनको कैप्टन रख रहा हूँ। इस वेन्यू पे अच्छे रिकॉर्ड्स हैं, ओवरऑल जो है हेड टू हेड में भी काफ़ी डिसेंट हैं, तो इसीलिए मैं क्विंटन डिकॉक कैप्टन रखूँगा। पहला इनिंग बैटिंग करे, सेकंड इनिंग बैटिंग करे, मैं इनको रखूँगा। लेकिन एक और चीज़ इनके लिए मैं फैक्ट बता देता हूँ, इनका ना डे मैचेस में परफॉर्मेंस थोड़ा फीका रहता है। मैं हमेशा ऑब्जर्व किया हूँ, ये मेरा ऑब्जर्वेशन है, मैं बता रहा हूँ। डे मैचेस में क्विंटन डिकॉक का ऑब्जर्व जो फॉर्म है वो थोड़ा डिप हो जाता है, I don't know क्या है। अंडर लाइट्स बहुत अच्छा खेलते हैं, लेकिन जैसे ही डे मैचेस आते हैं तो वहाँ पे थोड़ा बहुत ऑफ कलर रहता है इनका परफॉर्मेंस। सो आप चाहो तो कैप्टन ना रख के भी आप जो है अपनी टीम में मार्करम कैप्टन कर सकते हो। वाइस कैप्टन आप रस्सी वैंडर डूसन बनाना ज़्यादा सेफ मैं कहूँगा, या नोटिया या मुस्तफिजुर रहमान में से किसी एक को वाइस कैप्टन बना के चल सकते हो, या प्रिटोरियस में भी वो डेथ में अच्छी बॉलिंग करा रहे हैं। सो आपके ऊपर ऑप्शन है, आप ले लेना। महमूदुल्लाह बॉलिंग करा सकते हैं, इसलिए मैं इनको रख रहा हूँ। सौम्य सरकार ऑल्सो काफ़ी डिसेंट रन बनाए हैं, ऐसे कुछ मैं नहीं कहूँगा कि 40-50 बनाएंगे, 30 भी अगर बनाए तो अच्छा होगा मेरे लिए। और उसके बाद डेविड मिलर, रिकॉर्ड्स अच्छे हैं इसलिए मैंने रखा है। आप चाहो तो इनकी जगह कोई भी बैट्समैन ऐड कर सकते हो, जैसे कि रीजा हेंड्रिक्स हो गए या कोई भी आप जो भी ऐड करना चाहो एक्स्ट्रा बॉलर वगैरह, तो उनको ऐड कर सकते हो। और ड्वेन प्रिटोरियस और एडन मार्करम और देन उसके बाद मेहदी हसन। ऑलराउंडर सेक्शन में तीनों ऑप्शन अच्छे हैं तो मैंने तीनों को रखा है। बॉलिंग से जो ऑप्शन अच्छे थे वही मैंने रखा है। यहाँ पे तीनों ही हाई क्रेडिट प्लेयर्स जो अच्छा कर सकते हैं इनको मैंने रखा है। बाकी शोरीफुल इस्लाम आप चाहो तो सौम्य सरकार की जगह ऐड कर सकते हो या डेविड मिलर की जगह, दोनों ही ऑप्शन मैं दे रहा हूँ। जो शोरीफुल इस्लाम है वो आप ले सकते हो, अच्छा ऑप्शन मेरे को लग रहे हैं। मार्करम, डिकॉक, नोटिया, इनमें से आप जो है कैप्टन वाइस कैप्टन घुमाना। मैं तो अभी एज ऑफ now de Kock लेके चल रहा हूँ, लेकिन आप चाहो तो हटा भी सकते हो, इनकी जगह मार्करम बनाओ, ज़्यादा सेफ रहेगा, बॉलिंग भी करा रहे हैं दो और, तो अच्छे ऑप्शन लगेंगे। रिस्की ऑप्शंस में से रबाडा, वैंडरडुसन और मोहम्मदुल्लाह। ये मोहम्मदुल्लाह का रिकॉर्ड ना इस वेन्यू पे काफ़ी काफ़ी बढ़िया है, वैसे ओवरऑल मैं कहूँ तो काफ़ी बढ़िया है, वनडे का रिकॉर्ड है लेकिन काफ़ी बढ़िया है। सो उस हिसाब से मोहम्मदुल्लाह काफ़ी डिसेंट लग रहे हैं। रबाडा थोड़ा बहुत मैं कहूँगा इस वेन्यू पे अच्छा किया है, इसी वजह से रबाडा मैं रेकमेंड कर रहा हूँ। बारह की स्ट्राइक रेट से बॉलिंग कराते हैं वेन्यू पे, तो इसीलिए। और वैंडरडुसन जो रिसेंट इनका फॉर्म है वो काफ़ी तगड़ा है और बैट्समैन मेरे को काफ़ी वर्सेटाइल लगते हैं, इसीलिए मैं रिकमेंड कर रहा हूँ इनको। और जो है ये ऑप्शन आपके पास मैं दे रहा हूँ, आप एज अ सी वी सी इनको थोड़ा बहुत रिस्क लेके बना सकते हैं। ग्रैंड लीग के पंट्स में अगर मैं बात करता हूँ तो रीज़ा हेंड्रिक्स अच्छे ओपनर हैं, डोमेस्टिक लेवल पे साउथ अफ्रीका में अच्छा नाम है इनका, अच्छे ओपन करते हैं, लेकिन अभी इंटरनेशनल लेवल पे उसको जो है यहाँ पे रेक्टिफाई नहीं कर पा रहे हैं। तो बस मेरे को वही एक रीज़न है कि कभी ना कभी तो स्पार्क आएगा और अच्छा चलेंगे, एक आध मैच में ही चलेंगे, ऐसा नहीं कि मैं हर कंसिस्टेंट प्लेयर है ऐसा नहीं कह रहा हूँ, जिस दिन चलेंगे उस दिन अच्छे रन बना के दे सकते हैं। तो do try him, तो ज़रूर जो यहाँ पे ग्रैंड लीग में ट्राई करना। डेविड मिलर रिकॉर्ड्स बहुत अच्छे हैं, बहुत सारी जनता इग्नोर कर रही है, लेकिन अगर बैटिंग आती है, मैं ऐसा नहीं कर रहा कि डेफिनेटली आएगी, लेकिन बैटिंग आती है तो अपने विकेट के लिए वैल्यू ज़रूर ऐड करेंगे, तो ज़रूर जो आप इनको ट्राई कर सकते हो। सौम्य सरकार रिकॉर्ड्स आपने देख लिए, काफ़ी डिसेंट है, बॉलिंग भी करा सकते हैं, प्रोबेबिलिटी है, लेकिन मैं कितना बॉलिंग कराएंगे ये नहीं कहूँगा, तो बॉलिंग कराए तो और ज़्यादा अच्छा, वरना विद द बैट भी काफ़ी डिसेंट मेरे को पिक लग रहे हैं। जो अवेलेबल ऑप्शन बांग्लादेश के पास है उनमें से बैटिंग में तो एटलीस्ट ये काफ़ी डिसेंट लग रहे हैं। केशव महाराज बहुत अच्छे और जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, टेस्ट मैच के लाइन एंड लेंथ पे बॉलिंग कराते हैं और जो है थोड़ा बहुत स्ट्रगल जो है बांग्लादेश के बैट्समैन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट करते हुए देखने को मिले हैं। इसी वजह से मैं रिकमेंड करूँ कि ग्रैंड लीग के ना दो कॉम्बिनेशन में ट्राई करना अच्छा रहेगा। तबरेज़ शम्सी ऑल्सो सेम ऑप्शन है, because ये जो है थोड़ा बहुत चाइना मैन बॉलिंग जो ऑकवर्ड सा एक्शन होता है, तो वहाँ पे थोड़ा अगर स्पिन रहा विकेट पे सेकंड इनिंग में, खास करके दोनों स्पिनर मैं रेकमेंड कर रहा हूँ, सेकंड इनिंग में ज़्यादा आप इनको प्रीफर करना ग्रैंड लीग में जब भी लो तो ध्यान रखना कि टॉस क्या हुआ है और ये सेकंड इनिंग में बॉलिंग कर रहे हैं या नहीं। देन उसके बाद शोरीफुल इस्लाम मैंने जैसे बोला काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराते हैं डेथ में, तो ज़रूर ट्राई कर सकते हो। सो ये था इन्फॉर्मेशन वीडियो में, जितना भी मैंने आपको समझाया, चीज़ें स्टैट्स बताई, आपको अगर इन्फॉर्मेटिव लगी और कुछ भी अगर वीडियो से नया सीखने को मिला तो ज़रूर जो वीडियो को लाइक करना, और चैनल पर अगर कोई न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, नीचे रेड कलर का बटन आपके लिए वेट कर रहा है, और जो है आप ज़रूर जो है सब्सक्राइब करो। Telegram पे फॉलो कर सकते हो, फाइनल अपडेट्स, टीम और जो है कुछ भी वहाँ पे होता है एक्स्ट्रा गिव अवे अनाउंसमेंट या कुछ भी, तो ज़रूर जो है सब कुछ Telegram पे ही मिलता है। डिस्क्रिप्शन पहला कमेंट में लिंक मैंने आपके लिए पिन किया है, आप ज़रूर जो है वहाँ से पहुँच सकते हो। डिस्क्रिप्शन खोलो तो रीड मोर का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करना, और अपडेटेड है आपका यूट्यूब तो ज़रूर जो है रीड मोर का ऑप्शन आएगा नीचे, तो उसको क्लिक करने के बाद ही आपको लिंक मिलेगा, वरना आप सिंपली पहला कमेंट जो पिन है वहाँ से भी आप जो है पहुँच सकते हो। दोनों जगह का लिंक अपडेटेड है, वहाँ से आप ज़रूर जो है पहुँच जाना। सो दैट्स इट, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और न्यू अपडेट्स के साथ। Until then tata bye bye, take care and love you 3000।